स्वागत है आप सभी का poshan tracker ऐप की एक नई वीडियो में। तो आज हम आप सभी के लिए poshan tracker ऐप की एक नई अपडेट की जानकारी देने वाले हैं, जो कि poshan tracker ऐप का जो एक नया अपडेट आया है 13.9। तो इस वीडियो में आप लोगों को हम बताने वाले हैं कि जो आप लोग poshan tracker ऐप यूज़ कर रहे थे उसमें कुछ ऑप्शन जो है वो चेंज हो चुके हैं। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, हमने प्ले स्टोर ओपन किया है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको व्हाट्स न्यू में देखने को मिलेगा user interface and design change, यानी कि जो आप लोगों का पुराना इंटरफेस दिखाई दे रहा था poshan tracker ऐप का, वो अब यहाँ पे बदल चुका है। और भी बहुत सारे ऑप्शन जो है यहाँ पे बदल चुके हैं। तो चलिए हम आपको स्टेप बाय स्टेप करके सभी जो जानकारी है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आप सभी को वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसे कि यहाँ पे आपको क्या करना है, प्ले स्टोर ओपन करके यहाँ पे आपको अपडेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आप लोग सिंपली इसको अपडेट कर लीजिएगा। चलिए हम यहाँ पे इसको अपडेट कर लेते हैं। और अपडेट करने के बाद किस प्रकार से आपका इंटरफेस चेंज हुआ है, किस प्रकार से न्यू रजिस्ट्रेशन होगा, किस प्रकार से आप लोग दैनिक ट्रैकिंग में हाजिरी बनाइएगा, सभी का इंटरफेस यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो हम आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी देने वाले हैं। जब तक ये अपडेट हो रहा है तब तक आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप लोग लाइक करते हैं तो हमें अच्छा लगता है। हम आपके लिए इस प्रकार के नए नए वीडियोज़ लेके आते रहते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे poshan tracker ऐप अपडेट हो चुका है। अपडेट होने के बाद सिंपली हम लोग यहाँ पे ओपन वाले पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद पुराना वर्जन आप यूज़ कर रहे थे वो यहाँ पे बदल चुका है। देख सकते हैं पहले यहाँ पे आपको आपके होम पेज पे यहाँ पे तीन ही ऑप्शन दिखाई दे रहा था, लेकिन यहाँ पे आप लोग एक चौथा ऑप्शन भी देख पाएंगे जो डे, डेली ट्रैकिंग का है। जैसे कि आप लोग हाजिरी जो भी बनाते हैं अपना anganbadi केंद्र के जो भी बच्चे हैं उनका हाजिरी बनाते हैं, तो वो ऑप्शन यहाँ पे सीधे ऐड कर दिया गया है। यहाँ से आप लोग किसी भी बच्चों का हाजिरी बना सकते हैं और अपना भी हाजिरी यहाँ से डायरेक्ट जाके बना सकते हैं। चलिए यहाँ पे सबसे पहले हम आपको बेनिफिशरी वाली कैटेगरी ओपन करके दिखा देते हैं कि यहाँ पे किस प्रकार से चेंजेस किए गए हैं। देख सकते हैं यहाँ पे जो भी मॉड्यूल आप लोग देख रहे हैं आ, सारा बदलाव किया गया है। यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे यहाँ पे जो भी कैटेगरी है वो बदल चुका है। पहले इस प्रकार का नहीं था, पहले दूसरा ऑप्शन दिखा रहा था। अब जैसे कि यहाँ पे किसी भी गर्भवती महिला या स्तनपान कराने वाली महिला की कैटेगरी को ओपन करेंगे तो इस प्रकार का आपका इंटरफेस दिखाई देगा। जिनका आधार वेरीफाइड रहेगा वो यहाँ पे आपका आधार वेरीफाइड, और जिनका नहीं आधार वेरीफाइड रहेगा उनका यहाँ पे अनवेरीफाइड दिखाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग समझ सकते हैं कि किनका आधार वेरीफाई हुआ है, किनका नहीं हुआ है। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि न्यू रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। जैसे कि पहले क्या था, जो भी कैटेगरी आप लोग देख रहे थे उसी के बीच में न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिया गया था, लेकिन अब वहाँ से उस ऑप्शन को हटा दिया गया है। यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि जो प्लस का निशान दिया गया है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लोग किसी भी लाभार्थी का न्यू रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, जैसे गर्भवती महिला, स्तनपान कराने वाली महिला, किशोरवय लड़कियां, जीरो से छः माह के बच्चे, छः माह से तीन साल के बच्चे और तीन से छः साल के बच्चे, जिनका भी रजिस्ट्रेशन करना हो आपको यहाँ पे क्या करना है, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सभी लाभार्थी का यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। तो आप लोग जिसका भी नए न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं उस कैटेगरी पर आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो भी पहले जिस प्रकार से रजिस्ट्रेशन करते थे वो ऑप्शन यहाँ पे आपका खुल के आ जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे जो नए अपडेट आए हैं इसमें चेंजेस किए गए हैं। और जैसे कि यहाँ पे जो और जैसे कि यहाँ पे जो डेली ट्रैकिंग का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ से आप डायरेक्ट अपने और अपने anganbadi केंद्र के जो भी बच्चे हैं उनका यहाँ से आप लोग हाजिरी बना सकते हैं। जैसे कि उस ऑप्शन को बेनिफिशरी वाली कैटेगरी से हटा के सीधे आपके होम पेज पे दे दिया गया है, जिससे कि आपको हाजिरी बनाने में आसानी हो। तो इस प्रकार से यहाँ पे आप लोग हाजिरी भी बना सकते हैं। चलिए हम आपको होम विजिट वाले शेड्यूल में भी दिखा देते हैं किस प्रकार से यहाँ पर बदलाव किए गए हैं। जैसे कि होम विजिट शेड्यूल में भी आप लोग देखेंगे तो जो कैटेगरी है सिर्फ वही आपको यहाँ पे ऑप्शन को चेंज किया गया है। जैसे कि पहले जिस प्रकार से लाभार्थियों का यहाँ पे होम विजिट किया करते थे वैसा ही आपको करना है, लेकिन जो लेट वाले ऑप्शन में लाभार्थी चले गए हैं उनका अभी भी यहाँ पे कोई भी सॉल्यूशन निकल के नहीं आया है कि इन लोगों का जो लेट ऑप्शन में हो गया है तो उसको कैसे हम लोग ठीक कर सकते हैं। तो इस प्रकार की जो अभी प्रॉब्लम है वो आपको होम विजिट में देखने को मिल सकती है। और जैसे कि आधार वेरीफाई करने वाले ऑप्शन में भी आपको आ, थोड़ा सा चेंजेस देखने को मिल सकता है। जैसे कि वेरीफाई आधार वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सभी लाभार्थियों का पहले नाम दिखा रहा था, लेकिन अब यहाँ पे सिर्फ दो ही लाभार्थी ऐसे दिखाई दे रहे हैं जो यहाँ पे उनका नाम दिखाई दे रहा है। बाकी जितने भी लाभार्थी हैं उनका नाम यहाँ से हटा दिया गया है। तो इस poshan tracker ऐप में ज़्यादा कुछ अपडेट नहीं है, जो भी आप लोग का इंटरफेस था वही आपको यहाँ पे चेंज किया गया है। तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी को poshan tracker ऐप की ये जो अपडेट आई है आप लोगों को ये अपडेट पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी में, तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।